सब्सक्राइब कीजिए एफ इस्टेटी क्लास चैनल को और बेल आइपन के दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हालो फ्रेंट्स चलिए आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि इस तरह की आकर्ति का छेतरफल है वो कैसे ग्याद किया जाता है तो उसे का ये क्यूसन है जिसमें हम एक प्लेन का चेतरफल ग्याद करेंगे तो इसका चेतरफल ग्याद करने के लिए हम हिरोन का फॉर्मूला भी काम मिलेंगे और इसके अंदर हम जो तिरी बुज का फॉर्मूला लगाते है एक बटे दो बुणा दार बुणा हों चाहिए वो भी काम में लेंगे इसमें, और आयत का फॉर्मूला है, वो भी इसमें काम में लेंगें, क्योंकि यह आकरती ऐसी बनी हुई है, कि इसमें अलग-अलग टाइट की आकरतिया है, यहाँ पर देखें, यह तिरी बुजे, यह दोनों भी तिरी बुजे, नीचे एक चतर क्रका यह 5 cm है, यहाँ पर यह जो इसके पंक है, वो 6 cm का इसका पंक है, काफी बड़ा होता है प्लेन का, लेकिन यहाँ पर 6 cm का यह,忙 पर इसका ना बलाग है, यह जो पड़ा है, यह श्य 190 है, यह पीछे का इसके पंक है, उसकी माप दे रखें एक संटिमिटर है, है यह भ इसका माप है वो दिया गए अब इसका 26 फ़ल गद करना है तो 26 फ़ल अलग अलग तरीकी से गयाद करेंगे क्योंकि इसमें जो आकर्ती है सबी आकर्ती का हमें अलग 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 6 फ़ल गद करना पड़ेगा और लांश्ट में उन सबी को हम प्लस कर देंगे तो पूरी आकर्ति यानि पूरी प्लेन का छेटरफल आ जाएगा तो सबसे फ़हले हम क्या करते हैं सबसे फ़हले इसको numbering देते हैं तो चलिए इसको number देते हैं यहां पर हम माल लेते हैं कि यह जो इतना बाग है इसका नोका कार जो बाग है आगे वाला यह एक नमबर है यह एक नमबर बाग है और यहां से लेके यहां से लेके और यहां तक यह देखे यह दोनों जो बुजाएं हैं इसके यह क्या बराबर है और यह दोनों बराबर है त तो इसको नाम दे दिया हमने दो नमबर, और नीचे वाली है, इसको नाम दे दिया तीन नमबर, यह अलग आकर्ती होगी, इन दोनों में से किसी को चार और किसी को पांस दे सकते हैं, तो इसको हम चार नाम दे देते हैं, और यह आकर्ती नमबर पांस होगी, इस तरह से पांस आकर्थी का में चेतरफल ग्याद करना है चलिए सबसे पहले हम आकर्थी एक का चेतरफल ग्याद करते हैं आकर्थी जो एक है यहां पर हम लिख लेते हैं आकर्थी एक का छेतरफल साथ में इसके चितर भी मनाता चलूँगा ताकि समझ में आजाए आकर्थी एक वो कैसी है व क्यों कि ये दुनों बुजाएं वो बराबर है और ये नीचे वाली कितनी है नीचे वाली इसके बराबर है तो ये एक सेंटिमेटर है तो ये भी कितनी होगी एक सेंटिमेटर यानि कि ये कितनी होगी एक सेंटिमेटर है तो इसका माप आ गया अब तेरे बुझ कि अगर तिन को जोड लेते हैं 5 प्लेस 5 प्लेस 5 कितने हुए 11 ग्यारा बटी में थोड़ा आपको फार्च ली बता देता हूं 11 बटी 2 आ जाएगा 11 बटी 2 का मतलब हो गया 5.5 cm या अर्द प्रिमाप आ गया अब इसमें हिरोन का फॉर्मुला लगा लेते हैं तो हिरोन का फॉर्मुला जो प्लस माइनस जोड बाकिये करना है तो चलिए इसको जोड बाकिये कर लेते हैं तो यहाँ पर मैं बता देते हैं अब इसको जोड बाकिये करेंगे तो क्या आएगा पहला यह 5.5 यह आ गया 5.5 उसके बाद में गुणा में 5.5 माइनस में 5 करेंगे तो कितना रहेगा 0.5 आगी भी इसके 0.5 यह आएगा और फिर गुणा में आएगा इसके 4.5 सभी को हम गुणा कर लेते हैं अगर सभी को तो यहाँ पर आजाएगा 6.1875 मैंने सभी को गुणा पहले से कर रखा है आप करके जरूर देखना है अब इसका अगर रूट निकालते हैं तो मैं यहाँ पर आपको रूट नहीं बताऊँगा क्योंकि काफी वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए रूट निकालना कर आपको नहीं आता तो मैं अलक्स एक वीडियो बना दूँगा तो यहाँ पर इसका रूट निकालते हैं तो इसका जो अंडरूट हो आजाएगा 2.48 हाजाएगा सेंटीमिटर स्कौाइर यह आगए इसका चेतर फल यह नहीं पहली आकरती का चेतर फल अब निकालते हैं आकरती दूसरी का चेतर फल तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आकरती 2 का चेतर फल निकाल लेते हैं आकरते दो है वो किस्तायत की यह आयत आकार आयत के ज olhos करती है तो मैं इसको फ़ोड़ी इस तरह से लंबी बना देता हूं इस तरह से बना देता हूं अब देखिए ये है एक और ये भी एक है ये एक है ये भी एक सेंटीमेटर है ये दोनों कितनी होगी है ये 6.5 है तो इसके सामने वाली इसके बराबर है तो वो भी 6.5 तो ये होगी 6.5 उपर वाली भी 6.5 आयत का जो 6.5 होता है तो यहां पर मैं लिख देता हूँ आयत का 6.5 लंबाइ गुणा छोडाई 6.5 छोडाई एक है गुणा के लिएक है 6.5 गुणा एक तो कितना आगया है या जाएगा 6.5 या जाएगा 6.5 सेंटिमेटर स्कौऱ आकरभी 2 का 6 तरफल हो गया अब निकालते हैं आकर्ती 3 का 6 तरफल यह आकर्ती 3 है इस तरह है अब यहाँ पर देखी यह एक सेंटीमेटर है यह भी एक सेंटीमेटर है उपर वाली भी एक सेंटीमेटर है और नीचे वाली दो है यह उगए दो सेंटीमेटर हम क्या करेंगे इस आकरती का डायरेक्ट शेतरफल नहीं निकाल सकते है तो इसके लिए हम क्या जो नीचे वाली है ये इसका एक मद्धे बिन्दू मान लेते हैं यहाँ पर इसका मद्धे बिन्दू यानि कि इसको अलग-अलग दो बागों में डिवाइड कर दिया अब ये भी एक सेंटिमेटर रहेगी ये भी stanbul 10P1 œ पंदेंवों को मिला देंगे यह सी मिला दिया यह मिला दिया किसे to इस एक सेंतीमेटर की यह बना लेगे onun 1 प्रीटर ही की अब इसको में 1 लिख देता हो हूं कि इसे में 3 तीरिव पंदेंगे इस 3 बुज में भी ऐसा ही है तो 3 क्या है इसेम है अब जेस तर्त में 3 बुज में तीनों भुजाये बराबर होती है rebels वह सम्बाहू तर्ष होता है तो यहांपर हम सम्बाहू तर्ष का चेतरफ और जो भी चेतरफु आएगा उसको तो यह आगा है रूट 3 बटे 4 एक आमान कितना है एक आमान एक है एक है यहाँ पर बुजा है कोई भी तरी बुजा ले लिजिए तो एक हो गया चोरी यहाँ पर लिखना था एक का स्कुराइब गुणा करेंगे तो भी कोई फरक निपड़ता अब यहाँ पर देखें इसके सरल करते हैं सरल करेंगे तो यह आ गया ठरी एंट्व अब एक को पूरे से गुणा करेंगे तो कोई मतलब तो है नहीं यह आजाएगा अब यह आगए रूट 3 रूट 3 को एक पॉइंट साथ तीन दो लिख सकते हैं और इसके बटे में लिख सकते हैं चार अब उपर वाली स 2.99 लग बग इसको 1.3 लिख सकते हैं तो यह हो गया सेंटीमेटर स्क्वाइर यह आ गया तीसरी आकर्ति का चेतरफल आकर्ति चार और पांच दोनों ही बराबर आकर्ति दोनों जो इसके पंक है वह दोनों सेम पंक है इसके लंबाई चोड़ाई भी बराबर होगी जो भी लं निकालने के जुरूत नहीं, वैसे दोनों का, एक का निकालेंगे और उसको दो बार लिख लेंगे, चलिए, तो आकरती चार का निकाल लेते हैं, तो मैं यहां पर लिख देता हूं, आकरती चार वे पांच बराबर है, बराबर है, दोनों आकरती बराबर है, तो आकरती चार क 大ب 26 ब अब जो अकुर्ष 4 और 5 आ है वह अकुर्ष 3 बुजाकर आ है है तो मैं यहां पर छितर मना देता हूँ देखे इस तरह से माल लेजिए कोई भी आकरती लेगी चार पांच मना लेते हैं कोई भी आकरती लेगी लेजे यहाँ पर इस तरह से यहाख करती है अब यह जो उपर वाली है यह है 6 кажrav और यहाँ पर यह जो है वह है 1.5 sc сер Int यहाँ पर देखे अगर इसलदी को थोढ़ा एसे गरें यानि कि इसलदी उसकी बनादे दे तो तो इसका अचाई दो गुनटें दो गुना prc कितना है 1.5 गुणा सिर्चलम कितना है 6 अब 2 का इसमें भाग देंगे तो आज आएगा 3 3 को 15 से गुणा किया 45 यानि कि 4.5 तो यह आगए 4.5 सेंटीमेटर स्कॉर्ड आकरती 5 का भी 4.5 ही आएगा तो हम लिख देते हैं आकरती 5 का 6 तरफल 4.5 5 सेंटीमेटर स्कॉर्ड ये भी इतना ही आएगा अब हमने जो 5 आकरती इसमें दी गई ये प्लेन जो है इसमें 5 आकरती है सभी का 6 तरफल हमने निकाल लिए अब सभी का जोड लेते हैं तो पूरे प्लेन का 6 तरफल आजाएगा प्लस दूसरी आकर्थी का जो 36 फल है वो हमारी पास में आया था 6.5 ये लख देते हैं 6.5 प्लस तेसरी आकर्थी का जो 36 फल आया था 1.29 में तो 1.3 लिख सकते हैं इसको प्लस उसके बाद में चोथ्य आकरती का 4.5 और पांच वे आकरती का भी 4.5 यह आगया सभी का छेतर फल अब इन सभी को हम प्लस कर देते हैं तो अगर इनको सभी को प्लस करते हैं तो इनका जो छेतर फल आएगा 19.28 cm2 यह 19.28 है इसको 30 लिख सकते हैं यानि 19.3 cm2 यह आजाएगा इस प्लेन का छेतर फल इस तरह से यह जो प्लेन है इसका हमें छेतर फल ग्याद करना है प्लेन काफी बढ़िया है क्यूसन काफी इंट्रेस्टिंग है और छेतर फल है वो हमें अलग लगा करती का निकालना पड़ेगा तो आई होप यह क्यूसन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा फिर भी आपका कोई भी स्वाल है तो मुझे कमेंट बोक्स में जरूर लिखें आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू